हेलो फेंड्स नमस्कार मैं मोनु सिन और आप देख रहे हैं स्मार्ट बल्डॉफ टेकनलोगी दोस्तो आज की वीडियो मेरा ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड है इस से पहले जो मैंने वीडियो बनाया था वो ट्रेन से रिलेटेड बनाया था कि आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट ट्रेन से कैसे ले जा सकते है और मैं उसका एक्जामपल दिया था दिल्ली से पटना का तो दोस्तो आज की वीडियो मैं ट्रांसपोर्ट के वारे में ही बनाने जा रहा हूँ लेकिन रोडवेज के द्वारा बनाने जा रहा हूँ, यानि कि ट्रक या टेम्पू के द्वारा आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट कैसे ले जा सकते हैं, इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ, दोस्तों मैं गया था देल ही, कमला मार्केट, न्यू दिली र और उसके बाद जातके ये वीडियो में तयार कर रहा हूँ, और पूरा समझने के बाद तयार कर रहा हूँ, तो दोस्तों उससे पहले मैं आपको एक वीडियो क्लिप दिखाऊंगा, और उस वीडियो क्लिप को आप देखें और समझें, और जो कुछ आप नहीं समझ पाए तो आप एक गेसिंग कर सकते हैं, आइडिया ले सकते हैं, दोस्तों कई लोग कहते हैं कि मुझे राची के बारे में बताएं, कई लोग कहते हैं कि मुझे पठना ट्रांसपोर्ट के बारे में बताएं, कई लोग कहते हैं मुझे कलकता ट्रांसपोर्ट के बारे में बताएं, तो दोस्तों क्या ये पॉस्वल है कि पत्ते एक ब्यक्ति के लिए अलग-अलग बता पाना तो दोस्तों मैं शर्फ आपको एक हिंट दूँगा एक अधार दूँगा जिससे आप समझ सकते हैं और उससे आप अनुमान लगा सकते हैं एक अनुमान दे रहा हूं बाकी सब पे डिपेन करता है और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद और दोस्तों बेल का आइकॉन जरूर प्रेस करें क्योंकि दोस्तों मेरा आने वाला हर वीडियो अब तभी मिलेगा आपको जब आप बेल का नोटिफिकेशन करेंगे तो ठीक है देखिए वीडियो क्लिप को और फिर मैं आपको समझाता हूँ अब देख रहे हैं स्मार्ट बल्डॉप टेकनलोजी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल का आइकॉन भी प्रेस कीजिए हम लेके आते हैं आपके लिए लिए लिटेस जलिए अब हमें ट्रांसपोर्ट वाले से बाते हैं आप अब हर अब खाल यहां से समान लेजाना है यहां से मुझे लेजाना है यह पाणपूर है वहां तो क्या है साथ किता वजे रबतागे क्या सामान किया एए चोड़ा सा टेंपू है बस सतर पजर का समान सबाद कि इस एप लोगों के इस पेटी के हिसाब से चार-पांच पेटी होगा जो बोडी-बोडी में है और लगवोग वो का मैं पांसो खिलो कि अस पास होगा यी अपना या करेवा है कि अपना पूहे हाँ और नेटो और आपना अपना पार वाते हैं चोटे गरी तो हमता आलगा का नहीं साब किताब है और लुटा अपना काडि गड़े और यहां से क्या booking होता है? यहां आप पर चाहा आपका पेपर? महां सब कुछ है जिएस्टी नमबर के साथ है तो ने आप पता करणा आप अपर सावी से वही पड़े ले जाओ पूर अपर अपर आप अपर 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 201 बात बहुत इकला वह दो करें रोल्य थे आगा और कि अगा है जन्ट कि आड रोखन्व को आपको अबिटार्ट सब्सक्राइब आगेज़िक लेटां पर लिए जोड कर्वार्ट समय थे वरेज्ड़ जोड़ी टूकर होुआ याजियर नियागे सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें बात नहीं बना है, अब हमें चलना परेगा कहीं और, और करना होगा किसी और से बात, चलिए देखते हैं, अब कौन मिलता हैंगे, आगे जाकर हैं कि ऐखते हमें, कि कानपूर का क्या है? किताब है जलंदर जलंदर का क्या है इसाब किताब है वो सदर बजार साय जैसे खेलोनिय एलेट्रोनिक आइटम है यह सब आइग नग कितना लगेगा यह नग जो आपका है यह सामने इस्टेक दनव है हाँ यह बीच में है यह सब यह सब तो एक ही साइज आगे आगे लिए पकाविल जेस्टी नंबर आप भी जेस्टी टैक्स लोगे तो जेस्टी नंबर तो वहां होना चाहिए न मालो मैंने जहां से समाल लिया यह सब्सक्राइब तो जेस्टी को बाड़े में जाना है समझाए तो जेस्टी से कोई भी व्यक्ति ले सकता है अगर मेरा जेस्टी नंबर है फिर आप क्या लोगे? मैं दोस्त नमर से भुक करभा लूगा तो आप मेरे को एक अनुमान देन न दो इन अधा है यह उतना गया एलेक्ट्रों ही कुटके रहा तो ऐसे बोरा जाएगा ने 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 आपका ये देखो ये है ये बीच वाला वो उस टाब करना हो गया का पशे लोगा है पड़ा हो गया थे प्रफाइब ये किलो के हसाब से नहीं है तो आप ये समझ लो ना ये जो है ना ये ये दिए टीन सड़ तीन चार गी नीच वह आप ये सो थे तीन सो के है आप ये टीन सो अनुमानिया आप ले लगा दिया पचिस बजास उपर नीचे नग दिखने को आदा है ना अच्छा बीना जीएस्ट्व नंबर के मुछे वहां मिलेगा है ना ये ज़्या बीने ज़् अच्छा ना अच्छा बजार है अच्छा थे थे तो वीडियो क्लिप आपने देख लिया अब आप उससे अनुमान लगाएं कि आपको क्या करना है और मैं आपको थोड़ा सा इस वीडियो को किलियर कर देता हूं दोस्तों जब मैं कमला नगर मार्केट में गया वहां करना है वह कुछ ट्रांस्पोर्टर यानि कि ज्यादा तर्ट अगर आपके पास ज्यस्टी नंबर नहीं है तो वह ले जाने को तयार नहीं होते हैं हलाकि नियम में ऐसा नहीं कहा गया है अगर मैं ग्रहां कूँ अगर मैं जाता हूं समाल लेने के लिए मेरा सलाना 20 ला टर समझले को समझ नहीं आता यह कुछ के पास सिस्टम नहीं है या इनके पास ज्यादा जनका जानार नहीं है बस इस अब आप से टाइप में होता है उसका जो कीमत है वो अगर आप देली से कानपूर जाते हैं तो लगवक 9000-10,000 रुपए उसका कीमत है मतलब भाड़ा किराया है उसका तो यह अनुमानित है अब दिली से कानपूर कितना किलोमेटर आप गोगल पर भी सर्चमार सकते हैं और देख सकते हैं को किराय जो बता दिए वह क्क्या है इसे कंभान आपको कम जादा में कर सकता है यह मैं अनुमानित बता रहा हूं लेंगिस्कित के ही ततीजल इस दो ओड़ा यह जल्सकित है गर में बहुन आप जला कि वहुछा सकते हैं लुग हैं यह एक विडियों में देख तो उसका इंडिया में 20 जगह ही वह supply दे सकता है उसका वहां पे high नहीं hold तो वह नहीं दे सकता है तो कोई दूसरा दे कोई तीसरा दे तो पता करे कि आपके आज पास कौन है और जो ट्रांसपोर्टर जा सकता है और दोस्तों यहां पे एक बात और पता चला है कि आप यहां क ट्रांसपोर्टर हूँ अब जो घ्रांसपोर्टर होां मिलेंगे फुद्रा में ले जाते रहे तो उसमें ऐक दोवोड़ा है एपका ले सकते हैं तो वहां पर आपको जाना पड़ेगा और वहां पर बात करना पड़े गा अब वहीं सदर्वजयर है कहां पर नय मार्केट तो वीडियो के description में में एक link है जिसमें मैंने बताया है कि यह अनाज का market है वो पूरा market ही उसी में आपको मिलेगा transporter भी वहीं पे मिलेगा तो वो वीडियो को आप देखें कि अनाज wholesale में कहां से खड़ी दे इस नाम से वो वीडियो है और इसका link description में है वहाँ पर उस वीडियो को देखें वहाँ पर वीडियो के description में address भी है अब देख लेना और 24 बाकी phone number मैंने दे दिया इस वीडियो के end में तो आप संपर कर सकते हैं कुल मिला के जो समझने वाली बात है कि आप अगर कानपूर के इतना दोड़ी पे ले जाते हैं तो लगवाग 9-10,000 रुपे खर्च करने पड़ेंगे वहाँ 407 इतना बरा ट्रक का अगर 16 टेम्पू ले जाते हैं तो पांच-छे अजार 7,000 यह लगेगा लगवाग 6-7,000 तो बाकी अगर आप खुद्राम बेचना चाते हैं तो नक के हिसाब से उन्होंने बता दिया कि 300 रुपे लगेगा एक अनुमानी तरह 25-50 उपर नीचे हो सकता है तो ठीक है कुल मिला के इतना ही है मुझे ऐसा लगता है कि आप वीडियो समझ गए होंगे और मैंने बस आप को एक समझाने की कोसिज किये अपने तरीके से आपके अपने लैंग्वेज में तो दोस्तो मेरा वीडियो आज का इतना ही रहा दोस्तो लाइक सस्क्राइब सेर करना बिलकुल न भूले और मैं इसी परकार का वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा और कॉमेंट बॉक्स में आप टाइप कर सकते हैं कि मैं आपके लिए कौन सा वीडियो बनाओ ठीक है मिलते हैं निक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जाहिन जाहिन दुस्तान